Hello Everyone welcome back to our YouTube channel तो आज की studio में हम start करने वाले हैं अपना next lecture intermediate से basically आपको पता है जो intermediate होते हैं वो क्या होते हैं Intermediate intermediate क्या होते हैं जैसे कि आप कोई भी chemical reaction स्क्राद के लिए जाते हो तो उसमें basically बीच में कुछ intermediate form हो रहे होते हैं जिनने आप आई honestly कर सकते हो किना कर सकते हो एंड जिनने आप हम अच्छा आइसुलेट कर सकते हो उन्हे में he can adjustDas कह दे और जो अंच्छार नहीं होते हैं उन्हें intermediate से category में नहीं रखते हैं तो basically जो intermediate होते हैं उसके लिए basic जिए बैसिक यहाां पर से काल ली एकना पूणा सागना दीथा में होते हों तोहाएं सबसे पहला जो हो इन्टर отлич Moscow do निटरीन दोन सब्सक्राइण और सबस्सक्राइब कि और उस्फेश्ड लेकर अगर को इंटेर्मिडियेट होते हैं ने को सब्सक्राइब देखक करें हैं appropriate जैसे आपके कार्फिन होते हैं नाइठ्रीण होते हैं यह सभी Intermediate ओटाइपस से लेकिन बेसिकली जितना आपको पढ़ना है उसी के बारे में हम डिसकस करेंगे, यहाँ पर तीन मैंने मैं इन मैंजने लिखा राएंड syllabus में अगर और कोई intermediate include होगा तो वह भी मैं देख करके जो है आपको यहां पे introduce करा दूंगा तो आज की वीडियो में हम सबसे पहले start करने वाले हैं अपना first intermediate अब वह हमारा कार्बो केटायन तो सबसे पहले आज हम बात करने वाले cleavage करते हो क्या करते हो हेट्रो लिटिक बोंड क्लीवेज अगर आप इसका करोगे तो आपका form क्या होगा यहां पर simply x के तरफ में जो है आपका electron चला जाएगा एंड यहां पर आपका form करेगा r plus plus जो है x- form करेगा यह जो species यहां पर form हुआ है इसके बारे में अगर आप बात करोगे तो इसके पास में जो है जैसे अगर यह आपका आर जो है c h 3 यह आपका c e li होगी है तो यहां पर c h 3 आपका जो है आप कहा दो sorry 6 electron present है यहां पर यहां पर जो है मतलब इसका जो है octate भी जो है octate भी complete नहीं है और यहां पर जो है no odd electron present है मतलब यहां पर 2-3 point हमें इससे clear होता है कि यह आपका electron deficit है दूसरा यह क्या है इसका octate जो है complete नहीं है एंड इसके पास में कोई भी ओड इलेक्ट्रोन नहीं है मतलब इवन यहां पर इलेक्ट्रोन प्रेजेंट है यह तीन-चार पॉइंट्स जो है हमें यहां से मिलते हैं अब तीसरा इंपोर्टेंट क्या है कि जो आपका CH3 आपको जिए तो इसके हाइवडाएसंस की अगर आप बात करोगे तो इसका हाइवडायशन होने वाला है आपका यहां पिकर लिए स्बसेव पहले निगालगे जो sigma bonding यहां पे कितने कर रहे है तीन hydrogen कर रहे है यहां पे तो यहां पे आपको जो है 3 electron इसके जोड़ लेने हैं और यहां पे positive है तो इसमें एक minus आपको कर लेना था तो total जो है यहां पे 1 by 2 into जो है आपका 6 जो है आपका 3 आ रहा है मतलब यह हाईवडाइसन जो है SP2 हो जाता है मतलब जो है इसकी अगर आप यहां पे geometry की बात करोगे तो geometry भी जो है आपका इसका trigonal जो है trigonal प्लेनर geometry आने वाली है ठीक है यहां पे हम थोड़े से इसके जो भी stereo स्टीरो नहीं इसका जो भी geometry safe वगरा के बारे में है यहां पे बात कर लेते हैं अब यहां पे कुछ important points के बारे में जो भी आपे बात करेंगे जो भी अभी हम man to go no unpaid electron तीसरा मेने आपको बताया चूकि यहां पे छोन यह यह स्पीशीज होता है तो यह यहां पर कोई unpaired उलक्ट्रॉनिं प्रेजर्ट नहीं हम प्रेजर्ट को यह जाता है अगर यहां पर अपर यहां पर पे dormir समय प्रेजर्ट्रॉन बहुंन्स प्रेजर्टर होजाता है तो लियृगे okay इसे यह общ हमें पर आनपेड इलेक्ट्रोन प्रेजेंट होता तो यह एक्टिव हो जाता बट यहां पर आनपेड इलेक्ट्रोन नहीं प्रेजेंट है जो कि तीनों प्रेड होंगे इसलिए यह जो होगा आपका ESR यहाँ पे inactive हो जाएगा next point यहाँ पे किया है और वो चोथा point है आपका इसमें जो है octate incomplete है octate incomplete है next इसका point किया है कि इसका जो safe है safe मैंने बताया इसका safe होगा trigonal trigonal planar safe होता इसका ठीक है और इसके पास में जो है six point किया है empty यहाँ पे जो है orbital होगा जैसे इसके orbital safe की बारे मगर आप बात करोगे यहाँ पे CH3 पे जो है positive है तो मतलब इसके पास में जो है कहीं न कहीं एक empty जो है P orbital present होगा जिस पे जो है यह loan pair of electron accept कर सकता है तो इसलिए हम कहते हैं इसके पास में जो है एक empty जो है P orbital present होता है जिस पे जो है यह loan pair of electron accept कर सकता इसलिए हम कहते हैं Act as Electrofile Electrofile मैंने आपको अल्रेडी बताया था इलेक्ट्रोफाइल किसे कहते हैं जो loan pair of electron accept कर सकता था तो यहाँ पे जो है आपका इलेक्ट्रोफाइल का जो है एक टाइप हो जाता है अब यहाँ पे जो Carbocatines भी होते हैं उसके बारे में अगर हम बात करते हो यह भी आपके Carbocatine भी जो है टू टाइप्स की होता है वह कैसे तो सबसे पहले यहाँ पे अभी मैंने यहाँ पे जश्ट आपको बताया कि इसमें जो है six balance electron यहाँ पे प्रेजेंट थे बट अभी मैं ऐसा Carbocatine अगर आप बात कर रहे हो तो basically जो है आपने इसे जरूर ऑफजर्फ किया होगा class 12 में इसमें दो तरके Carbocatine होते हैं जो आपका होता है पहला होता है वह आपका होता है classical Carbocatine और दूसरा होता है आपका non classical Carbocatine आप देखो classical and non classical Carbocatines क्या होते है classical जो भी basically आपने देखा जो CH3 positive होता है यह आपका classical carbocatine हो गया बट एक और टाइप का carbocatine होता है जैसे आपने CH2 double bond CH2 के साथ में जो है आगर आप reaction कराएं जब BR2 का तो इसमें basically आपका क्या form होता था CH CH यहाँ पर 2 एंड यहाँ पर ब्रोमीन आ गिया और इस पर जो है आपका positive charge form होता था यह भी आपका एक तरह का carbocatine है जिसे हम non classical carbocatine कहते हैं अब इन दोनों में major difference किया है यह तो आपका trigonal planer होगा ही और दूसरा importance का जो bond angle होगा वह आपका 120 degree होगा और यह आपका trigonal planer था इसका bond angle 120 degree हो जाता है इसका जो basic example था आपका CS3 जैसे मैंने बताया या फिस CR3 positive इसका basic examples होते हैं but non classical के लिए अगर आप बात करोगे तो यह आपका tetrahedral होता है जो कि आपको carbocation के types के बारे में जो है आपको जानना ज्यादा important था ठीक है अब हम यहाँ पे अपना next बात करने वाले है stability of carbocation के बारे में लेकिन उससे पहले एक point जो हमारे छूट रहा था वह क्या है shape जो कि shape को थोड़ी अच्छी तरीक से मैं यहाँ और आपको explain कर दू कि कि किस तरीके से हम यहाँ पे इसे add करके चाल सकते है विकोज आपको ब्यस्टी लेबल में इससे लेटेट जो है आपको एक questions भी पूछा जा सकता है जैसे CH3 आपका positive हो गया तो यहाँ पे C3 positive में क्या होगा कि यह आपका carbon है और यहाँ पे आपका तीन hydrogen यहाँ पे present होगHow और यहाँ पे जो है हम यहां पर wedge and dash में जो है आपको यहां पर रिप्रेजेंट कर दे रहें और यहां पर आपका vacant orbital vacant p orbital जो है present होगा तो यह इसका orbital safe हो जाता है जो basically जो है आपको पूछा जाता है और यहां पर आपका 120 degree जो है आपका यहां पर bond angle हो जाता है ठीक है तो यह सारे points को जो है आप यहाँ पर कार्बोगतायन के लिए जो है याद जरूर रखना विकोज यह चीज़े जो है आपको always जो है पूछी जाती है अब जो है हम यहाँ पर अपना next यहाँ पर बात करेंगे वो है stability order stability order देखो stability order की अगर आब बात करोगे तो stability order निकालने के लिए आपको एक order याद रखना होगा कि किस तरीके से जो है आप stability का order निकालोगे तो वैसे कार्बोगतायन जो aromatic हो वो जादा आपके स्टेबल होते हैं with respect to जिस कार्बोगतायन में जो है आपका प्लस एम इफेक्ट लाग रहा हो यानि मेजोमेरिक इफेक्ट जो कि मैंने लास्ट लेक्चार में आपको बताया है ठीक है मेजोमेरिक इफेक्ट देन उसके बाद में जो है आपका हाइपर कॉण्जुगेशन हाइपर कॉण्जुगेशन देन आपका होता यहां पे इंडक्तिव इफेक्ट इंड्ड इफेक्ट देन आपको यहां पे एरोमेटिक हो जाता है तो इन सारे जो आपको मैंने इफेक्ट बताया है इन इफेक्ट के ओडर के बेसिस पे आप इस्टेबिटी ओडर निकाल सकते हो कार्बोकेटायन का जैसे अभी मैं एक्जामपर्स दूँगा जिसके बेसिस पे जो है आप यहां पर बहुत इसली फाइ स्ट्री देन आपका यहां पर फिर से स्ट्री और यहां पर पॉजिटिव हो गया फिर से हमने लिए लिया स्ट्री कार्बन स्ट्री यहां पर हाइड्रोजन यहां पर पॉजिटिव देन आपका स्ट्री सी एच्ट्व आप पॉजिटिव यहां पर आ गया इन तीनों में स् है यहाँ पे जो है six alpha hydrogen present है यहाँ पे three alpha hydrogen present है मतलब यहाँ पे nine alpha यहाँ पे six alpha यहाँ पे three alpha present है मतलब यहाँ पे जो है आपके nine hydrogen का जो है यहाँ पे hyperconjugation लग रहा होगा hyperconjugation लग रहा होगा और यहाँ पे six hydrogen का लग रहा होगा यहाँ पे three hydrogen का अभी जस्ट मैंने बताया आपको कि aromatic then hyperconjugation sorry mesomeric then hyperconjugation then inductive effect तो यहाँ पे आपने देखा है कि इसका hyperconjugation ज्यादा है तो मतलब कहीं न कहीं यह आपका ज्यादा stable होगा then यह आपका order रहने वाला है because यहाँ पे 9 then 6 then 3 दूसरा अगर आप यहाँ पे inductive की बात करोगे तो यहाँ पे 3 inductive जो है आपके carbon यानि 3 plus i effect के carbon present है यहाँ पे 2 plus i effect करण प्रेजेंट है यहाँ पे 1 plus i effect करण प्रेजेंट है इसलिए दूसरा यहाँ पे बात करने वाले है जो एक इक्जामपल हमारा यहाँ पे है बेंजायलिक कार्बोकेटायन और एक एकजामपल लेंगे CPM, यानि सइक्लो-प्रोपैल-मिथाईल-कार्बोकेटायन के बारे में, जैसे आपको यहाँ पर दिया हुआ है एकजामपल में, जो की है आपका यहाँ पर CH2, यहां पे positive देन मैंने यहां पे ले लिया है आपका यहां पे positive तो यह जो होता है आपका CPM होता है cyclopropyl methylcarbocatine और यह जो होता है आपका bengylic bengylic carbocatine इसे में पुरह नाल लेकिता है cyclopropyl methylcateine तो इन दोनों में stability order की बात करोगे तो यहां पे एक basic जो है आप इसे exception कहलो या फिर एक basic जानकारी के basis पे ले लो कि यह जो carbocatine present होता है इसके stability के अगर आप बात करोगे तो आप यहां पे देखोगे इसके structure के basis पे तो यहां पे orbital structure से आप यह जी समझ सकते हो कि यह जो दोनों carbon की बीच में जो bonding होती है और यहां पे जो carbocatine की बीच में जो vacant orbital present है इनके बीच में interaction होता है और interaction कारण यह bond जो है break हो जाता है और यह जो breaking of bond होता है इसे हम कहते है dancing resonance क्या कहते है dancing resonance और इस dancing resonance की कारण जो है यह वाला जो cogatine होता है यह आपका benjali cogatine से ज़िए ज्यादा stable हो जाता है इस इस केस में जो CPM होता है वह आपका बेंजाईली cogatine c grown होता है और overall carbogatine के stability के के आखर बात करोगे तो उसमें cpm सबसे उपर में आता है मतलब आपको कोई भी कार्बोगटायन का एजांपल दिया हुआ रहे है और उसमें आपको कहीं न कहीं सबसे ज्यादा जो है उस केस में लने तो आपको और ऐची तरीके सी एक सी पीएम ग्रूप गुरूप गुरूप प्रेजन निधी आप यहाँ पर एक CPM गृप present है, अब इन तीनों में stability order की बात करोगे, तो यहाँ देखना जितना ज्यादा CPM group होगा, उतना ज्यादा कार्बोग्ताइन की stability होगी, तो यहाँ पर तीन CPM गृप present है, यहाँ पर दो प्रेजन है, यहाँ पर एक present है, तो stability order जो है आपका यह रहने वाला है कार्बोकेटाइन का stability order तो यह सारे examples को जो है आप याद रखना अब कुछ ऐसे कार्बोकेटाइन के बारे में बताने वाला हूं जो की basically form नहीं होना चाहते वो unstable बहुत जादा होते हैं तो यहां पर जो है हम बात करने वाले वैसे कार्बोकेटाइन जो actual exist नहीं होना चाहते जिसमें जो है highly unstable कार्बोकेटाइन की बात करें तो HC triple bond C positive यह आपका form नहीं होना चाहता है देन दूसरा आपका होता है CH2 double bond CH2 positive and तीसरा important जो है यहां पर आपका कुछ इस तरीके से positive यह तीनों जो है बहुत जादा जो है आपके unstable कार्बोकेटाइन होते हैं अब दूसरा हम यहां पर बात करें जो कि bread's rule के according होता है B-R-E-D-T-E-S bread's rule के according यहां पर देखो यह यह कहता है कि यह rule के according ब्रिजेड carbon पर जो है bridge, head carbon पर जो है कार्बोकेटाइन जो है unstable होता है unstable होता है जैसे इसका example होगी आपका कुछ इस तरीके से आपका एक nor-waring system present है यहां पर यह आपका नोर-waring system है और यहां पर आपका यह कार्बोकेटाइन किसी ने दे दिया है तो यह बहुत ज्यादा unstable होता है तो यह कभी भी form नहीं होना चाहता है ठीक है यह कभी form नहीं होना चाहता है यह बहुत ज्यादा जो है आपका कार्बोकेटायन unstable होता है तो इस चीज को आप यह देखना कि यह कभी फॉर्म नहीं होगा जैसे को कभी reaction दे दिया गिया कि यह reaction फैबरेबल होगा या नहीं होगा इस तरीके से यहां पर ब्रॉमिन दिया हुआ है और इसको जो है अग दिया हुआ था तो यहां पर जो है क्या सरीकेस जो है आप उसके से और कार्बोगतान क्या होता है वो सभी चीजों को जान सकते हैं जो कि आपके बैसिकली स्लेबस का पार्ट था एंड जो भी चीज़े यहां पे मैंने बताइग उन सभी चीजों को जो है effect के basis पर बताया था जो कि aromatic हो गया aromatic हो गया देन आपका यहां पर mesomeric effect देन hyper को यह plus effect है ओके यह plus h effect है देन उसके बाद में जो है आपका प्लस i effect देन आपका anti aromatic effect anti aromatic effect यह basically इसके order रहने वाले हैं वहाँ पर आप देख लेना कि किसमें से यह पर तो आज के लिए पस इतना मिलते हैं नेग्स्ट विडियो वुमतब्रेक्ट के लिए